Hello to all the viewers who are watching this video and I welcome you all again to my channel Education World. आज हम बात करेंगे एक ऐसे पर्सन के बारे में जिसके बारे में आप सब जानना चाहते हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है आज का, that is about Napoleon Bonaparte. So Napoleon Bonaparte का जन्म हुआ था france के एक शहर में जिसका नाम है एजेसियो। बर्थ कब हुआ था? फिफ्टींथ अगस्त 1769 में यहाँ पर बर्थ हुआ था france में napoleon का। वो एक नोबल फैमिली से थे और उनके फादर एक वकील थे, एक लॉयर थे। 1804 में napoleon france के एम्परर बने और यहीं से ही france का भविष्य और पूरे यूरोप का भविष्य we can say that was changed. पूरे यूरोप में एक हलचल पैदा की napoleon ने when he came into power, जब वो एम्परर बने। धीरे धीरे लगभग उन्होंने पूरे यूरोप को अपने कंट्रोल में कर लिया, पूरे यूरोप पर अपना कब्जा किया, वहाँ के पूरे सिस्टम को चेंज किया। france में सबसे पहले napoleon ने डायरेक्टरी को ख़त्म कर दिया और उसके बाद में वहाँ पर अपना पूरा जो रूल था उसको सेटअप किया। उन्होंने अपनी लाइफ में बहुत सारे चेंजेस किए, अपने रूलिंग टाइम पर बहुत सारे चेंजेस किए यूरोप में जो काफ़ी अच्छे भी थे we can say. तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि एडमिनिस्ट्रेशन में उन्होंने क्या किया। उन्होंने डायरेक्टरी सिस्टम को ख़त्म किया france से और उन्होंने एक सेंट्रल गवर्नमेंट को इस्टेब्लिश किया वहाँ पर। और you will be surprise to know कि उन्होंने ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो ऑफिसर्स थे उनको उनकी एबिलिटी के बेसिस पर अपॉइंट किया, हायर किया। सो दैट वाज गुड। उसके अलावा आप देखोगे कि उन्होंने रिश्वतखोरी एंड इन सबको, सट्टेबाजी एंड ऑल, इन सब पर रोक लगा दी। ट्रेड के बेनिफिट के लिए, ट्रेड की ग्रोथ के लिए, ट्रेड के डेवलपमेंट के लिए napoleon ने ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम पर काफ़ी ज़ोर दिया। उन्होंने बहुत सारी रोड्स कंस्ट्रक्ट करवाई, बहुत सारे रिवर्स बेसिकली कंस्ट्रक्ट करवाई। napoleon ने इवन you know education के फील्ड में बहुत अच्छे काम किए। उन्होंने यूनिवर्सिटी को सेटअप कराया क्योंकि पहले रिलीजन पर ज़्यादा फोकस किया जाता था, उससे रिलेटेड चीज़ें पढ़ाई जाती थी यूनिवर्सिटीज़ में। लेकिन पेरिस में जब napoleon ने एक यूनिवर्सिटी को सेटअप किया तो वहाँ पर उन्होंने नए सब्जेक्ट्स को इंट्रोड्यूस किया, जैसे कि Latin, French, science and maths. तो इन चीज़ों को वहाँ पर पढ़ाया जाता था, इन सब्जेक्ट्स को वहाँ पर पढ़ाया जाता था। उन्होंने 1804 में भी अपने कोड के थ्रू बहुत सारे चेंजेस किए, जैसे फ्यूडलिज्म को उन्होंने अबॉलिश किया, सर्फडम को उन्होंने अबॉलिश किया, जो लगभग पूरी यूरोपियन सोसाइटी को बहुत बुरी तरह एक्सप्लॉइट कर रही थी। मास सोसाइटी को we can say mass population को एक्सप्लॉइट कर रही थी, क्योंकि 97% पीजेंट्री ग्रुप्स या फिर थर्ड ऑर्डर के लोग वहाँ पर रहते थे, जिनको एक्सप्लॉइट किया जाता था through this feudal system and the serfdom system. लेकिन napoleon ने उसको ख़त्म किया।
इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए napoleon ने फिर आ, क्या किया, एक ट्रेड यूनियन को सेटअप किया जिसमें उन्होंने लगभग आप देखोगे कि मेज़रमेंट के जो भी यूनिट्स थी उन सबको एक जैसा इम्प्लीमेंट किया। यूरोप के जितने भी पार्ट्स में उनका कंट्रोल था वहाँ सब जगह पे। सो दैट वाज गुड। और इससे क्या हुआ बेसिकली कि जितने भी स्टेट्स थे वहाँ पर जो भी ट्रेड बैरियर्स थे उनको भी ख़त्म किया गया ताकि ट्रेड को you know बढ़ावा मिल सके और इकोनॉमिक ग्रोथ की जा सके। इवन डू यू नो उन्होंने प्रॉपर्टी रिलेटेड भी बहुत सारे लॉज पास किए जिसमें आप देखोगे कि पहले आ, आ, जो सन होते थे लोगों के उनको प्रॉपर्टी पर कोई राइट्स नहीं होते थे क्योंकि क्लर्जी डोमिनेटेड सोसाइटीज़ हुआ करती थी तो ज़्यादातर राइट्स नहीं मिलते थे कॉमन लोगों को प्रॉपर्टी के ऊपर। लेकिन napoleon ने एक लॉ पास किया जिसमें जो भी पर्सन्स के पास में जो भी प्रॉपर्टी होगी वो उनके आगे जितने भी बेटे हैं उनको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी। So that was the provision which was done by napoleonic law. उसके अलावा napoleon की अगर डेथ की बात करें, डेथ से पहले हम बात करेंगे कि napoleon पावर में तो आए थे 1804 में, france के रूलर बने थे, लेकिन 1815 में उनकी डेथ हो, सॉरी वो हार गए थे वाटरलू के बैटल में। जो आपकी you know कि जो भी मित्र राष्ट्र थे उन्होंने मिलकर के हराया था napoleon को जून 1815 में। और उसके बाद में डिफीट के बाद में उनको बंदी बना करके अटलांटिक ओशन के एक बहुत ही सुनसान द्वीप जिसका नाम था सेंट हेलेना, वहाँ पर भेज दिया गया, वहाँ पर निर्वासित कर दिया गया। और वहीं पर सेंट हेलेना में छः साल बाद 2 मई 1821 को उनकी डेथ हो गई। सो ये थी पूरी स्टोरी napoleon के बारे में। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। napoleon के बारे में बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं, स्पेशली जो history लवर्स हैं। So this was a small introduction about Napoleon from my side to you. I hope that you like this video and please मेरे चैनल को लाइक, uh, इस वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you very much.